Episode 116 की शुरुआत एक फेस्टिवल से होती है, जहां सारे मोहल्ले के लोग सोशल गैदरिंग करते हैं। इतने में ही जान अपनी फैमिली को लेकर वहां पर पहुंच जाता है। तो ये देखकर Sanem और उसकी फैमिली उनका welcome करते हैं। हुमा को ये सोशल गैदरिंग काफ़ी अजीब लगती है तो मिल्की वे उसे सबसे मिलवाती है। फिर डिनर स्टार्ट हो जाता है तो सब हुमा को कुछ ना कुछ खाने के लिए देते हैं, पर हुमा कहती है एक्चुअली मुझे तो पता ही नहीं है कि ये किसने बनाया है, तो मैं ये कैसे खा सकती हूँ? तो निहात पापा कहते हैं, अरे ये कबाब है, ये सामरा ने बनाया है, वो हमारी पड़ोसन है। ये टोस्ट है जो कि शांति ने बनाया है, वो भी हमारी पड़ोसन है। और ये रोल्स है, मेरी मिल्की वे ने बनाया है, खाइए ना। तो हुमा कहती है, नहीं मैं ये नहीं खाती, मुझे क्लब सैंडविच चाहिए। तो निहात पापा कहते हैं, क्या क्या क्या? तो जान कहता है, अरे वो बोल रही है कि यहाँ क्लब जैसा लग रहा है। तो ये सुनकर सब हंसने लगते हैं। फिर जान Sanem से कहता है, क्या हम शादी की बात कर ले क्या Sanem, मुझे ये सही मौका लग रहा है। तो Sanem कहती है, हाँ जरूर करिए ना, सभी यहीं पर बैठे हैं। फिर जान जैसे ही शादी की बात निकालता है, मिल्की वे उसकी बात काट देती है। फिर सीन अयान पर शिफ्ट होता है। वो उदास बैठी होती है और खाना खाने भी नहीं जाती है। तो जेजे उससे मिलने वहां पर पहुंच जाता है। फिर जेजे अयान से कहता है, तुम क्यों नहीं आई खाना खाने? तो अयान कहती है, मुझे भूख नहीं है जेजे। तो जेजे कहता है, ऐसे कैसे चलेगा, मैं खुद तुम्हें अपने हाथों से खिलाता हूँ। तो अयान मना कर देती है। तो जेजे कहता है, तुम चाहे तो हम हमारे इनविटेशन कार्ड चूज करने जा सकते हैं अयान। तो अयान कहती है, हमारी कोई शादी नहीं होने वाली है जेजे। तो जेजे कहता है, अयान अयान मेरी तरफ देखो, मैं तुमसे ही शादी करने वाला हूँ, अपना दिल छोटा मत करो। तो अयान कहती है, मेरा प्यार पर विश्वास नहीं रहा, ओस्मान और लायला का ब्रेकअप हो गया और भाई जा रहे हैं। तो जेजे कहता है, हमारे साथ ऐसा नहीं होगा अयान। तो अयान कहती है, नहीं जेजे मुझे ब्रेक चाहिए, गुड बाय। ऐसा कहकर अयान वहां से चली जाती है। फिर सीन गुलिस पर शिफ्ट होता है। वो फेस्टिवल में आती है तो मुजो उसके आगे पीछे घूमता है। फिर सीन हुमा पर शिफ्ट होता है। वो कहती है, हमारे बच्चे तो हमेशा शादी की ही बात करते रहते हैं। तो मिल्की भी कहती है, हाँ हम भी शादी के लिए तैयार हैं। तो ये सुनकर हुमा मिल्की वे पर हंसने लगती है। तो जान Sanem से कहता है, कहीं ये झगड़ ना ले Sanem. तो हुमा कहती है, देखो मिल्की वे, उन दोनों ने एंगेजमेंट तो कर ली है ना, अब क्या फर्क पड़ता है शादी हो या नहीं, हम उन्हें लिविंग रिलेशनशिप में रहने देते हैं ना, दोनों भी एक ही घर में रहेंगे। तो कैसा लगता है तुम्हें मेरा प्लान? तो ये सुनकर मिल्की वे की तबीयत खराब हो जाती है। तो जान कहता है, अब बस बहुत हुआ, मैं आप सबको कुछ बताना चाहता हूँ।
अब इससे पहले कि जान कुछ बता पाता, मितात अंकल वहाँ पर आ जाते हैं। फिर सब वहाँ मितात के साथ बैठते हैं। तो मितात हुमा के हाथों को चूम कर उसका स्वागत करता है और हुमा को ये बड़ा ही अजीब लगता है। फिर मितात निहात पापा की बहुत उड़ाता है यह कहकर कि देखो ना, ये तो मेरा बाप लगता है, टकला भी हो गया। तो ये सुनकर निहात पापा को बहुत ही गुस्सा आता है। तो जान Sanem से कहता है, ये क्या आइटम है, ये तो टोटली डिफरेंट है। इतने में ही मितात एमरी से कहता है, तुम्हारा स्टाइल तो इटालियन है, मैं भी इटाली में रह चुका हूँ। फिर मितात जान का नेम इंटरनेट पर टाइप करता है और कहता है, ये क्या, यह तो लिखा है कि तुम शादी नहीं करना चाहते। तो जान कहता है, अरे वो झूठा इंटरव्यू है। तो मितात कहता है, तुमने ये दाढ़ी के और सिर के बाल इतने बड़ा क्यों रखे हैं, तुम्हारा हेयर ड्रेसर मर गया है क्या? तो जान कहता है, ये स्टाइल है सर, इसे स्टाइल कहता है। तो मितात कहता है, स्टाइल, तुम तो पूरे टार्जन दिखते हो। तो ये सुनकर जान को गुस्सा आ जाता है। तो मितात कहता है, अरे मैं तो मजाक कर रहा था। ऐसा कहकर मितात सबको सेल्फी में आने के लिए कहता है और सिर्फ उसकी और हुमा की फोटो क्लिक कर लेता है। तो ये देखकर सब समझ जाते हैं कि मितात हुमा पर लाइन मार रहा है। फिर रात हो जाती है और सब नाचने लगते हैं। फिर सीन लाला और एमरी पर शिफ्ट होता है, जहां वो दोनों भी अकेले में एक दूसरे से अपने प्यार का इजहार करते हैं। फिर सीन मितात पर शिफ्ट होता है, वो हुमा के साथ अपना नंबर एक्सचेंज कर लेता है। फिर जान अपनी फैमिली को लेकर वहां से चला जाता है। फिर सीन Sanem के फैमिली पर शिफ्ट होता है, जहां मितात उनके घर में आकर उनके घर की प्राइवेसी भंग कर देता है और उसके कारण मिल्की वे और निहात पापा को सारी रात सोफे पर सोना पड़ता है क्योंकि वो उनका रूम ऑक्यूपाइड कर लेता है। फिर सीन Sanem और जान पर शिफ्ट होता है, जहां Sanem जान से कहती है, मितात अंकल की मिस हुमा के साथ अच्छी बनती है, क्यों ना हम उन्हें मिस हुमा को समझाने के लिए कहे। तो जान मना कर देता है। फिर सीन निहात पापा और मिल्की वे पर शिफ्ट होता है, जहां उन दोनों की बॉडी में दर्द होने लगता है क्योंकि वो रात भर सोफे पर सोते हैं और उनके रूम में मितात सो जाते हैं। इतने में ही वहाँ मितात आ जाते हैं और मिल्की वे से कहते हैं, तुम्हारे बेड पर सोने से मेरी कमर में दर्द होने लगा है, तुम ये क्या लगा रही हो, मुझे भी ये लोशन दो ना। तो मिल्की वे मितात को वो लोशन दे देती है। इतने में ही Sanem मितात को फ़ोन करके कहती है, अंकल मिस हुमा आपकी याद कर रही थी, क्या आप मेरे साथ उनसे मिलने चलेंगे? तो मितात हाँ कर देता है। फिर सीन लायला पर शिफ्ट होता है। उसके ऑफिस में उसके लिए बहुत सारे बुकेज आते हैं। तो वो कहती है, हे भगवान, किसने भेजे हैं ये, ये सब कितने खूबसूरत है।
ऐसा कहकर वो बुके वाले आदमी को पूछती है कि ये बुके किसने भेजे, तो वो आदमी कहता है मैडम हमको नहीं पता। इतने में ही एमरे वहाँ एक और बुके लेकर आता है। तो एमरे को वहाँ देखकर लायला समझ जाती है कि ये काम एमरे का ही है और वो बहुत खुश हो जाती है। फिर सीन गुलिज और डेरन और जेजे पर शिफ्ट होता है, जहाँ गुलिज डेरन से कहती है पता है उस्मान ने लायला को छोड़ दिया, उन दोनों के आपस में बन नहीं रही थी इसीलिए उनका ब्रेकअप हो गया और उस्मान जा भी रहा है ऐसा मैंने सुना है। तो ये सुनकर डेरन कहती है ओ my God, ये क्या हो गया, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ, पता नहीं लायला पर क्या बीत रही होगी। तो ये सुनकर जेजे कहता है अरे गुलिस तुम्हें कोई काम नहीं है क्या, तुम क्यों इसके उसके फटे में टांग अड़ाती रहती हो। इतने में ही वहाँ Sanem आती है तो डेरन उसे कहती है Sanem हमको लायला और उस्मान के बारे में सुनकर बहुत ही बुरा लगा। तो Sanem कहती है आ, अब क्या कर सकते हैं, जो कुछ भी हुआ अच्छा ही हुआ, अच्छा हुआ कि ये सब शादी से पहले ही हो गया, वरना आगे जाके प्रॉब्लम हो सकते थे। तो डेरन कहती है हाँ बिल्कुल सही बोल रही हो तुम। फिर बातों बातों में डेरन कह देती है कि मुझे और मिस्टर इगित को साथ होना चाहिए। तो Sanem कहती है आपका मैसेज मैं इगित तक पहुंचा दूंगी। ऐसा कहकर Sanem वहां से चली जाती है। फिर जेजे को उसकी दादी का फोन आता है और दादी कहती है जेजे तुमने अभी तक रिंग नहीं पहनी है, मैं मर जाऊं क्या? तो जेजे कहता है नहीं दादी आपको कैसे पता चला कि मैंने रिंग नहीं पहनी है? तो दादी कहती है मुझे सब दिखाई देता है। इतने में ही पीछे से हुमा आकर जेजे की बातें सुनती है। तो जेजे कहता है दादी लड़की भाग गई, उसने मना कर दिया शादी करने से, वो अब शादी नहीं करना चाहती है, मैं शादी नहीं कर सकता। तो दादी कहती है मुझे कुछ नहीं पता, उसे मनाओ वरना मैं मर जाऊंगी। तो ये सुनकर जेजे फोन पटक देता है। तो दादी फोन में से हुमा को कहती है मिस हुमा आप क्या सुन रही है? तो ये सुनकर हुमा चौंक जाती है कि फोन में दादी को कैसे पता चला कि वो जेजे के पीछे खड़ी है। तो जेजे झट से फोन कट कर देता है और वहां से भाग जाता है। तो अब आगे क्या होगा? क्या जेजे की दादी सच में जेजे की शादी करवाने इस्तांबुल पहुंच जाएगी? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।